ये चैनल का नाम आई I T JEE ही है। इन्होंने पूछा how to follow lectures on your channel for PCM for droppers in less time.
<laughs> In less time का तो मतलब देखो ये है कि आ, सबसे पहले जो सीक्वेंस वाली बात है उसके लिए हमने ऑलरेडी video डाल रखा है कि किस सीक्वेंस में हमें चैप्टर कंप्लीट करने चाहिए। तो एक चीज़ तो तुम you you are suppose to go through that, उससे हमें एक प्रॉपर सीक्वेंस मिलेगा। दूसरा चीज़ लेस टाइम का मतलब क्या है, आ, जितनी देर की चीज़ें उतनी देर में ही देखेंगे। बस ये अलग अलग थोड़ा थोड़ा रिसेप्टिविटी होता है बच्चों का। हमने जो लेक्चर बनाया है वो उस हिसाब से बताया कि बनाया है कि बच्चा अपने घर पे बैठा है, उसके पास कोई भी हेल्प अवेलेबल नहीं है, तो जितने भी उसके दिमाग में डाउट आए होंगे वो हमने एड्रेस कर लिया है। ये ठीक है, आराम आराम से एक चीज़ को चार चार बार रिपीट करके ऐसे पढ़ाया ताकि जो इलेवेंथ क्लास का बच्चा है वो भी फुल्ली समझ पाए विदाउट किसी हेल्प के। तो इसलिए हम बोल सकते हैं कि लेक्चर थोड़े से स्लोअर साइड पे हैं। जिस बच्चे की रिसेप्टिविटी थोड़ी बेटर है या फिर अगर कोई ड्रॉपर का बच्चा है जिसने एक बार पढ़ रखा है तो he can understand same lecture at 1.5x speed जो यूट्यूब में आता है। कुछ बच्चे 2x की स्पीड पे भी पढ़ते हैं। तो टाइम बचाने का तरीका तो I will say यही है कि हम अपना स्पीड बढ़ा लें। जैसे मैथमेटिक्स के जो लेक्चर हैं वो अराउंड 300 आवर्स के हैं, 1.5 स्पीड पे देखोगे यूट्यूब के अंदर तो वो 200 घंटे के अंदर पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा। And if you can manage, because some students ने मेरे को बताया कि वो 2x की स्पीड पे भी बहुत कंफर्टेबल हैं, तो वो टाइम और कम हो जाएगा। बाकी I will not से कि ये लेक्चर छोड़ दो, ये लेक्चर छोड़ दो, उससे क्या होगा कि चीज़ें थोड़ी सी हैफेजर्ड हो जाएंगी। अभी टाइम है, we can go through the entire content for the best result. All the best.
Question Jibendra Kumar Lal ने पूछा है। उन्होंने ये बोला है कि मैथ्स और फिजिक्स में उसने उन्होंने मेंस के अबव लेवल कर रखी है प्रिपरेशन और उसको मेंस लेवल के पीवाईक्यूज वगैरह में डिफिकल्टीज नहीं आ रही, और बोला है also I can solve advance question and PYQs in this subject, और इसके लिए अपने चैनल को भी thank you बोला है उन्होंने। बट उन्होंने ये बोला है कि केमिस्ट्री में उन्होंने अभी तक एनसीईआरटी ही कंप्लीट करी है, और तो उनका क्वेश्चन ये है कि my question is that will I I would be able to crack mains with this situation or not? If not, then what should be the strategy for chemistry? और उन्होंने एक और क्वेश्चन पूछा है कि मेरा एडवांस के लिए क्या चांस होगा।
ठीक है, तो I would say कि देखो अगर तुम्हें बेस्ट परफॉर्मेंस चाहिए तो हम केवल एनसीईआरटी पे रिलाई नहीं कर सकते JEE मेंस के लिए भी।
कर।
तो अभी तो तुम्हारे पास एम्पल टाइम है, I would say कि गोइंग फॉरवर्ड जितना भी टाइम बचा हुआ है हम 50% टाइम अपना केमिस्ट्री में ही इन्वेस्ट करें, क्योंकि अगर मैथ मैथ में और फिजिक्स में तुमने बोला कि तुम मेंस लेवल के क्वेश्चन कर लेते हो, इवन एडवांस लेवल के कर सक, कर सकते हो, तो उसको हम विराम देखें, उसको और ऊपर ना ले जाके टाइम इन्वेस्ट हम केमिस्ट्री में करेंगे तो हमें मार्क्स का बहुत ज़्यादा फायदा होगा। और जिस तरीके से केमिस्ट्री का पेपर पिछले एक दो साल में ईजी आया है, तो अगर तुमने ढंग से नहीं कर रखा हुआ तो you will lose out, बाकी लोग स्कोर कर जाएंगे। तो तुम ऐसा मत बोलो कि इसी के बेसिस पे मैं मेंस दे दूं क्या, क्यों दे दो भाई, अभी तो बहुत टाइम बचा हुआ है। तुम अपना जो कमी है उसको दूर करो ना, रादर देन तुम ये पूछो कि मैं इसी कमी से क्या ओलंपिक जीत सकता हूँ क्या। तो ऐसी हम सिचुएशन आने ही क्यों दें, अभी भी बहुत टाइम बचा है। अगर तुम्हें कोई मेंटल ब्लॉकेज है कि मैं केमिस्ट्री में अच्छा नहीं कर सकता, तो I will say कि you have to get rid of this. और लास्ट के एक दो महीने में ऐसा किया जा सकता है। लास्ट ईयर भी हमारे पास एक दो बच्चे जो सिलेक्टेड थे, उन्होंने यही बोला था कि केमिस्ट्री से उनको काइंड ऑफ फोबिया था लास्ट तक, बट जब उनकी एक बार हमारी टीम से बात हुई तो जब हमने उनको कन्विंस किया कि तुम्हें अगर बेस्ट रैंक चाहिए या फिर सिलेक्शन भी चाहिए इवन, तो आपको तीनों सब्जेक्ट अच्छे करने पड़ेंगे, तो बोलते हैं कि उसके बाद जब मैंने सीरियसली एक जेन्युइन एफर्ट मारा तो मेरा जो बहुत वीक सब्जेक्ट था वो भी मेरा बहुत अच्छा हो गया, और उसी की वजह से वो आज आईआईटी में बैठे हुए हैं। तो आई I will say कि ये नेगेटिविटी जो है किसी भी सब्जेक्ट के लिए, चाहे वो केमिस्ट्री के लिए या और किसी सब्जेक्ट के लिए, वो तुम्हें दिमाग से हटाना पड़ेगा। अगर तुम्हें अपने पोटेंशियल के हिसाब से परफॉर्म करना है तो सारे सब्जेक्ट अच्छे होने चाहिए, भले ही हमें अच्छा लगे या बुरा लगे। केमिस्ट्री में तो हमें पहले फिफ्टी परसेंट टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा मार्क्स गेन करने की अभी पॉसिबिलिटी है। और जब एक बार ये हो जाए तब उसके बाद एडवांस का स्टार्ट करना है। Would say all the best.
Sir जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो चैनल का नाम है नेवर आउट ऑफ फाइट, और ये प्रवीण बैच नाइन के स्टूडेंट है जो कि एक ड्रॉपर बैच है सर।
Okay,
उसमें इन्होंने कहा कि इनका सिलेबस मार्च फर्स्ट वीक में कंप्लीट हो जाएगा और ये जो है आपके नॉर्मल लेन से हाई वेटेज के चैप्टर्स करते हैं और फास्ट लेन से लो वेटेज के चैप्टर करते हैं। एक्सरसाइज वन के 65 टू 70% क्वेश्चन ये सॉल्व कर पाते हैं। एक्सरसाइज टू इन्होंने अभी तक अटेम्प्ट भी नहीं करी है। ये डेली डेढ़ घंटा रिवीजन को देते हैं और तेरह से चौदह घंटे टोटल पढ़ाई करते हैं। I think which is very good.
बिल्कुल एक्सीलेंट।
एंड इनका एम है कि इनकी एडवांस में टेन थाउजेंड के अंदर रैंक आनी चाहिए। तो ये आपसे थोड़ा एनालिसिस करवाना चाहते हैं कि कहाँ ये स्टैंड करते हैं, is it possible and all those things की मेंस और एडवांस के बीच के टाइम में मैं कैसे पढ़ाई करूँ, क्या पॉसिबल है।
हाँ तो देखो, मैं सबसे पहले ये बोल बोलना चाहूँगा कि शायद तुमने let start किया होगा, इसीलिए मार्च के लास्ट तक पेपर जा रहा है, सॉरी सिलेबस जा रहा है। दूसरा चीज़ मैं तुम्हें ये बता दूँ, जो नॉर्मल लेन है और एडवांस लेन है, सॉरी फास्ट लेन है, उसमें सिलेबस वाइज कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। फास्ट लेन जो है वो भी एडवांस के लेवल तक ही ले जाता है बच्चे को। इनफैक्ट फास्ट लेन उन बच्चों के लिए है जिनकी रिसेप्टिविटी अच्छी है। ये ठीक है, नॉर्मल लेन में तो हम बिल्कुल बच्चों की तरह इलेवेंथ के लेवल से धीरे धीरे ऊपर उठाते हुए बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन कराते हुए जाते हैं, एक चीज़ को चार चार बार रिपीट करते हुए। फास्ट लेन में ऐसा नहीं है, बट फास्ट लेन में ऐसा नहीं है कि कुछ कम पढ़ाया गया, पूरा सिलेबस उसमें भी किया किया गया है और बहुत सारे बच्चे पूरा सिलेबस ही फास्ट लेन से करके वो आराम से शानदार रैंक मारेंगे। जहां तक तुमने बोला कि एक्सरसाइज वन में तुम फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी फाइव या sixty five to seventy five percent question करें तो I will say कि that is a very good sign. और एक्सरसाइज वन का ही मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूँ। लास्ट ईयर हमारे पास दो बच्चे थे, बच्चे तो और भी होंगे जिन्होंने मेरे को स्पेसिफिकली बोला, इसलिए मेरे को याद है, उसको मैं हर जगह कोट भी करता हूँ कि उन्होंने केवल एक्सरसाइज वन किया था और एक बच्चे की 99.7 परसेंटाइल था, एक का 99.8 परसेंटाइल था। तो 99.8 परसेंटाइल जो है वो मतलब आप आराम से देख सकते हो 2000 रैंक के अंदर आ गया, मतलब डेढ़ हज़ार सोलह सौ रैंक के आसपास आ गया। तो एक्सरसाइज वन के अंदर वो पोटेंशियल है, बशर्ते कोई बच्चा प्रॉपरली करे। तो जैसा तुमने बोला कि टेन थाउजेंड के अंदर तुम्हें रैंक चाहिए, तो I would say that is very much possible. अच्छा, ऐसा भी होता है कि जो बच्चा मेंस में जिसकी 2000 रैंक आई है, फिर वो हमारा कैट्स करता है, उसके बाद वो और जंप मारता है, मतलब बच्चे हज़ार के अंदर भी आ जाते हैं, 500 के अंदर तक भी बच्चे आए हुए हैं डेढ़ हज़ार दो हज़ार रैंक से ना। तो as far as probability is concern, I will say कि you are well placed. अगर तुम तेरह चौदह घंटे मेहनत कर रहे हो, इफेक्टिव मेहनत कर रहे हो, तो this is very good. Ten thousand क्यों, तुम तो दो हज़ार के अंदर आ सकते हो आराम से, बशर्ते कि ये जो मोमेंटम है वो तुम्हारा लास्ट तक चलता रहे। और जैसा तुमने बोला कि मेंस और एडवांस के बीच में जो टाइम है उसमें हम क्या पूरा एडवांस के लेवल का प्रिपरेशन कर सकते हैं, तो यस, because जो थ्योरी लेक्चर है वो तो दोनों के लिए सेम ही है। तो अगर तुम्हारा थ्योरी कंप्लीट होगा और 25 चैप्टर हैं तो आराम से दो दो दिन में एक एक अगर हम चैप्टर एडवांस लेवल की एक्सरसाइज टू को ख़त्म करने के लिए करेंगे तो हमारी एक बहुत सॉलिड प्रिपरेशन एडवांस की भी हो जाएगी। बस मेहनत करते रहो, रिजल्ट बहुत अच्छा आएगा। All the best.
Sir एक ह्यूमन चैनल नाम से उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा है, can a NEET aspirant use ABJ sir lecture for preparation? और उन्होंने लिखा है I am learning from those lectures since March and want to continue with those lecture in class twelfth also.
हाँ definitely. In fact last year surprisingly हमारे पास बहुत सारे नीट में जो अच्छी रैंक वाले बच्चे थे, जो टॉप रैंकर्स थे, उन्होंने खुद ही आगे बढ़ के ये बोला कि फिजिक्स और केमिस्ट्री वो हमारे चैनल से पढ़ते हैं, तो उनको एक एज मिल जाता है बाकी जो नीट के एस्पिरेंट होते हैं उनके ऊपर, एंड इसी वजह से वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर पाए। तो डेफिनेटली अगर तुम नीट में बहुत अच्छी रैंक लेना चाहते हो तो उसके लिए this is the ideal place कि हम फिजिक्स और केमिस्ट्री यहाँ से पढ़ सकते हैं। All the very best.
Sir ये क्वेश्चन है प्रणव पुजारी का, जो प्रवीण टेंथ बैच के ड्रॉपर है। ये कह रहे हैं कि ये पढ़ाई रेगुलरली कर रहे हैं, लेकिन इनका सिर्फ five to ten percent of syllabus ही पूरा हुआ है अभी तक, और ये two to three normal lane lectures देख रहे हैं पर सब्जेक्ट, और एक्सरसाइज वन और टू दोनों सॉल्व कर रहे हैं। इंटरेस्टिंग ये है, he is studying for fourteen hours daily अभी एट दिस पॉइंट। इनके हिसाब से इनका सिलेबस फेब के एंड तक कहीं पर फिनिश हो जाएगा और इनका टारगेट है to get C S in some N I T if not I I T और ट्रिपल I Ts. तो क्या ये पॉसिबल है सर? क्या ये नॉर्मल लेन से ये सारी चीज़ें पूरी कर सकते हैं या फिर इन्हें चैम्प लेकर आगे बढ़ना चाहिए? He wants to be safe with 99 plus percentile.
तो इसमें दो तीन चीज़ें आपस में मैच नहीं हो रहा, मेरे को ये समझ में नहीं आया कि जैसे प्रवीण टेन है, अगर उस बैच को फॉलो करें तो अभी तक तो सिलेबस और ज़्यादा हो जाना चाहिए, केवल टेन ट्वेंटी परसेंट क्यों हुआ है, मतलब सिलेबस तो और ज़्यादा हो जाना चाहिए।
अगर मान लिया यू आर लैकिंग, तो हमने और भी वीडियोस बनाए हैं और बैच में भी ये बताया है कि how to handle different type of situation, अपने प्रिपरेशन को हम क्या प्रायोरिटाइज करें, कैसे प्रायोरिटाइज करें। तो एक बार मैं फिर बता देता हूँ कि जो हमारी प्रिपरेशन है नॉर्मल लेन और फास्ट लेन में, मतलब जैसा मैंने बोला कंटेंट वाइज कोई खास अंतर नहीं है, बस हम ऐसा बोल सकते हैं कि जिसको चीज़ें रिसेप्टिविटी बेटर है वो फास्ट लेन फॉलो कर पाएगा, कॉम्प्रोमाइज़ उसमें कुछ नहीं है। पहला चीज़ तो ये हो गया। दूसरा I would say कि जो तुम्हारी स्ट्रेटजी है कि तुम्हारा सिलेबस तो ट्वेंटी परसेंट तक ही हुआ है, बट तुम एक्सरसाइज वन और एक्सरसाइज टू दोनों कर रहे हो, that is not good. Exercise two हमें अभी छोड़ देनी चाहिए एंड सिलेबस हमें जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करनी चाहिए। तो I will say कि फोकस ऑन एक्सरसाइज वन का पार्ट टू, वो भी पार्ट वन भी अभी के लिए छोड़ दो, केवल एक्सरसाइज वन का पार्ट टू करो, सारे lectures देखो। ऑफकोर्स अगर फास्ट लेन से समझ में आता है तो बहुत ही अच्छी बात है, फास्ट लेन से देखो सारे लेक्चर, और नहीं समझ में आता है तो फिर हमें ज़बरदस्ती भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि फिर चैप्टर कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगा, फिर हमें नॉर्मल लेन से ही देखना चाहिए। Fast lane is also is also नहीं, fast lane is made for advance level का प्रिपरेशन। तो अगर तुम फास्ट लेन देखते हो तो उसमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं, एडवांस लेवल तक की ही प्रिपरेशन उसमें हो रही है। तो I will say कि प्रेफरेबली फास्ट लेन अगर समझ में आता है, नहीं तो नॉर्मल लेन प्लस एक्सरसाइज वन करो केवल, और टाइम टू टाइम जो भी दो हमारे टेस्ट होते हैं इक्कीस दिन के अंतराल पे, उसके बीच में सारे नोट्स का एक बार रीडिंग लगाओ क्यूमुलेटिवली, तो बार बार रिवाइज करोगे तो you will remain confident last तक। ऐसे करो, बाकी कोई नेगेटिविटी के बारे में मत सोचो, बस यही फॉलो करो, क्योंकि अगर तुम बार बार स्ट्रेटेजी चेंज करोगे तो वो फिर तुम्हारा जो रैंक है वो कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा। बारह तेरह घंटे तुम पढ़ पाते हो, that is a very good thing, keep doing it, all the best.